नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा, स्वागत है आप सभी का The News में। उत्तर प्रदेश में 10 सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं, जिसकी तैयारी BJP समाजवादी पार्टी समेत विपक्ष जो है जोर शोरों से कर रही है और ऐसे में साफ तौर पर उपचुनाव जो है वो काफी ज्यादा दिलचस्प होने वाला है, क्योंकि लोकसभा चुनाव में जिस तरीके के रिजल्ट आए हैं इसके बाद दोनों ही तरफ के खेमे में उपचुनाव में अपने आप को साबित करने को लेकर होड़ मची पड़ी है। और इसी बीच एक ऐसी खबर सामने आ रही है जो कि अखिलेश यादव की नींद उड़ा देगी। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, एक ऐसी खबर सामने आ रही है जो अखिलेश यादव की नींद उड़ाने के लिए काफी है। खबर ये है कि एक स्वतंत्र जो है प्रभार और एक कैबिनेट, जो आपको बता दें कि केंद्र में कैबिनेट मंत्री हैं जिनको एक स्वतंत्र प्रभार और राज्य सरकार में 3 मंत्रालय की मांग कर रहे हैं। बातचीत का दौर अभी लगातार जारी है, जिसके बाद 18 सांसद और 45 विधायकों के साथ वो BJP में शामिल हो जाएंगे। आप सोच रहे होंगे कि आखिर ये कौन है, तो हम आपको बता दें कि शिवपाल सिंह यादव। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, शिवपाल यादव जो है वो शामिल हो सकते हैं BJP में। एक बार फिर उनके BJP में शामिल होने की अटकलें लगातार तेज होती हुई नजर आ रही है और इसे लेकर तरह तरह की बयानबाजियां देखने के लिए मिल रही है। वहीं दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी से BJP में जो लोग जा रही हैं या जिसको जाने की खबरें हैं, इसी बीच अखिलेश यादव ने बड़ा बयान देते हुए कहा है कि BJP नेताओं की पार्टी में नो एंट्री और उनकी सिफारिश करने वाले लोग जो उनकी पैरवी करने आएंगे उन्हें भी पार्टी से निकाल दिया जाएगा। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। अब एक एक करके बात कर लेते हैं कि पूरा मामला क्या है। दरअसल आपको बता दें कि जब से उपचुनाव की बात चल रही है तब से लगातार एक खबर निकलकर सामने आ रही है और वो ये है कि शिवपाल यादव जो है वो BJP के खेमे में जा सकते हैं। और यह खबर कई बार आ चुकी है, कई बार शिवपाल यादव के BJP में जाने की खबरें जो हैं वो सुर्खियां बिटोरती रही हैं। अब ऐसे में शिवपाल यादव BJP में शामिल हो जाएंगे, ये खबर कई आप कह सकते हैं लंबे अरसे से चली आ रही है। अब शिवपाल यादव की इस पे कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट तो नहीं आई है, लेकिन ये अटकलें हैं और अटकलों का बाजार गर्म है। कई बार अटकलें जो है वो सही भी साबित होती हैं। अब कहा जा रहा है कि जल्द ही जो है ऐसा कुछ देखने के लिए मिलेगा जहां पर शिवपाल यादव पाला बदल लेंगे, BJP के साथ चले जाएंगे। और ऐसा पहले भी कई बार हो चुका है, जब चुनाव से ठीक पहले समाजवादी पार्टी के कई सारे नेताओं ने समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव को धोखा देते हुए BJP की तरफ रुख किया और BJP को उन्होंने ज्वाइन कर लिया। अब यही कारण है कि जिस तरीके की खबरें चल रही हैं, जिस तरीके की स्थिति बनी पड़ी है, ऐसे में उनके दिमाग में भी ये सवाल जो है लगातार बनी हुई है कि फिर से क्या ये पाला बदलेंगे, फिर से चीजें जो है चेंज करेंगे। अब ऐसे में अखिलेश यादव ने भी इस बीच जो है बड़ा बयान दे दिया। अखिलेश यादव ने समाजवादी पार्टी के नेताओं को BJP नेताओं से दूर रहने की चेतावनी दे दी है। उन्होंने कहा कि जो भी BJP नेताओं को समाजवादी पार्टी में लेने की पैरवी करेगा उसे वो बाहर कर देंगे। ऐसा कहकर अखिलेश अब अपना माहौल भी बनाए रखना चाहते हैं। वो ये भी बताना चाहते हैं कि BJP में भगदड़ मची है, लेकिन BJP में सब अपने लिए बेहतर रास्ते तलाश रहे हैं। इस बीच उनके लिए चुनौती लोकसभा चुनाव वाले नतीजों को विधानसभा चुनाव में दोहराने की है। यूपी विधानसभा चुनाव 2027 की शुरुआत में होना है, तब तक समाजवादी पार्टी का माहौल टाइट कैसे रहे, इसलिए अखिलेश ने चेतावनी वाला दाव चल दिया है। अगर आप कहेंगे कि अखिलेश यादव का एग्जैक्ट जो अगर आप कहेंगे कि बयान जो है वो क्या है तो हम आपको बताते हैं कि अखिलेश यादव ने कहा है कि सपा छोड़कर BJP में गए नेताओं की पार्टी में वापसी नहीं होगी। अगर कोई उन्हें शामिल कराने के लिए हमारे पास आया तो हम उसे भी पार्टी से बाहर निकाल देंगे। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने। आपको बता दें कि अखिलेश यादव दो साल के ब्रेक के बाद फिर Delhi में राजनीति में है। सुबह जब संसद के लिए निकल रहे तो पश्चिमी यूपी के एक नेता उनसे मिलने पहुंच गए। वो अखिलेश की सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं। अखिलेश से मिलने के लिए वो अपने साथ एक और नेता को लेकर आए। इस साल फरवरी महीने में उत्तर प्रदेश में हुए चुनाव के दौरान सात से आठ सपा विधायकों ने अखिलेश यादव को धोखा देकर भाजपा के उम्मीदवारों के समर्थन में वोट किया था। यही नहीं, कई नेता लोकसभा चुनाव में भी सपा के खिलाफ जाकर भाजपा के पक्ष में चुनाव प्रचार करते दिखाई दिए। उचहार सीट से विधायक मनोज पांडे ने तो भाजपा की सदस्यता भी ग्रहण कर ली, जिसके बाद से ही अखिलेश यादव इन नेताओं से नाराज है। बता दें कि लोकसभा चुनाव 2024 में सपा के कई बड़े नेता भाजपा में चले गए थे और उन्होंने सपा के खिलाफ चुनाव प्रचार किया था, लेकिन यूपी में इंडी गठबंधन का ज्यादा नुकसान नहीं हुआ। सपा सैंतीस सीटें जीती तो वहीं Congress ने छह सीटों पर विजय हासिल की। इसके बाद से अखिलेश यादव बगावत करने वाले नेताओं के खिलाफ सख्त रुख अपना लिए हैं। अखिलेश यादव का ये बयान ऐसे समय आया है जब यूपी के 10 सीटों पर उपचुनाव होने वाला है। माना जा रहा है कि बगावत करने वाले नेता सपा में वापसी की सोच रहे हैं और इसीलिए अखिलेश यादव ने उन्हें साफ संदेश दे दिया है। वहीं माना यह भी जा रहा है कि कहीं ना कहीं शिवपाल यादव के खेमे में जो है भगदड़ मची हुई है और शिवपाल यादव जो है खेमे से खबर भी है कि शिवपाल यादव पाला बदल सकते हैं, अटकलें हैं, तो इस वजह से भी वो क्लियर कर रही हैं पहले से, क्योंकि डायरेक्टली पूछ नहीं सकते, अटकल अटकलें हैं और पूछने पर कोई बताता नहीं कि वो शामिल हो जाएंगे। तो ये अटकलें जो चल रही हैं वो इसके बारे में अगर आप कहेंगे कि खबर कि हवा जो अखिलेश यादव को भी लग गई है और यही कारण है कि अब अखिलेश यादव डायरेक्टली तो नहीं, इनडायरेक्टली इस बात को कहते नजर आ रही हैं कि अगर कोई BJP सपा छोड़कर BJP में जाता है तो उसे फिर सपा में आने का मौका नहीं मिलेगा। ये कहीं ना कहीं अपनी बातों से ये स्पष्ट कर रही हैं कि चुनाव स्पष्ट करिए कि आपको BJP में जाना है या समाजवादी पार्टी में जाना है, आप दो नाव पर सवार होकर आगे नहीं बढ़ सकते हैं। अब ऐसे में तरह तरह की बयानबाजियों का दौर शामिल है। अब लोग कह रहे हैं कि अगर पार्टी के जो चचा जी हैं यानी शिवपाल यादव, अगर वो पाला बदलते हैं तो इससे बहुत बड़ा झटका जो अखिलेश यादव को लगेगा। और एक जो इन्होंने जो अगर आप कह सकते हैं कि जो लोकसभा में इन्होंने जो मेहनत करके जो सीटें अपने हाथ काबिज की है, जो एक कहीं ना कहीं एक टफ कंपटीशन क्रिएट किया है, शिवपाल यादव के पाले बदलने से ही इनका ये जो पूरा रुतबा है, इनका जो एक ये पूरा जो एक माइंडसेट है जो उन्होंने चैनलाइज कर रखा है, वो पूरी तरीके से पलट जाएगा, वो जो है पूरा एक गेम चेंजर होकर बाहर निकलेगा। अब ऐसे में उत्तर प्रदेश में इस वक्त सियासी पाड़ा हाई है क्योंकि 10 उप 10 सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं और इसकी तैयारी जो है सत्तारूढ़ पार्टी BJP और साथ ही साथ विपक्ष पर बैठी समाजवादी पार्टी भी कर रही है। बीच में हमने आपको बताया था कि India गठबंधन में फूट की भी खबरें हैं क्योंकि सीट शेयरिंग को लेकर जो है Congress और समाजवादी पार्टी में बराबर की हिस्सेदारी जो है तय नहीं हो पा रही है। अब इन सब के बीच अगर आप देखेंगे तो एक नई कयास लगाने शुरू हो चुके हैं जो कि शिवपाल यादव को लेकर लगाए जा रही हैं। शिवपाल यादव अखिलेश यादव से जो है नाराज चलते हैं, कई बार नाराजगी की कई सारी वजह सामने आती रही है। बीच में सारी चीजें थोड़ी नॉर्मल ट्रैक पर आई थी, लेकिन फिर से अब खबर है कि अगर शिवपाल जी को जो चाहिए यानी कि एक स्वतंत्र प्रभार और राज्य सरकार में तीन मंत्रालय, अगर ऐसा होता है तो शायद एक बार फिर से अगर आप कहेंगे कि उत्तर प्रदेश की राजनीति का तापमान जो है वो बढ़ता नजर आएगा, यूं कहिए हाई हो जाएगा। अब ये देखना दिलचस्प होगा कि होने वाले उपचुनाव से ठीक पहले उत्तर प्रदेश में सियासी उठापटक में कौन किस तरफ पाला बदलता है, कौन छोड़कर किस पार्टी में जाता है और क्या शिवपाल यादव को लेकर जो अटकलें चल रही हैं वो किस हद तक सटीक होती हैं, उससे हम आपको रखेंगे अपडेटेड। फिलहाल के लिए जो है हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया है कि पूरा मामला क्या है, किस तरीके से अगर आप देखेंगे तो इस वक्त उत्तर प्रदेश में सियासी पाड़ा हाई है, दस सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं। इससे पहले अटकलों का बाजार भी गर्म है और अब शिवपाल यादव को लेकर तरह तरह की अटकलें निकलकर सामने आ रही है और कहा जा रहा है कि शिवपाल यादव को अगर एक स्वतंत्र प्रभार और राज्य में तीन मंत्रालय की मांग कर रही हैं और अगर बातचीत का दौर जारी है और अगर इस पर बात बन जाती है तो 18 सांसद 45 विधायकों के साथ वो BJP में शामिल हो जाएंगे। वहीं दूसरी तरफ अगर आप देखेंगे तो ये तो अखिलेश यादव के लिए एक बड़ा झटका होगा ही, तो वहीं दूसरी तरफ जो खबर है वो ये है कि अखिलेश यादव ने साफ तौर पर जिनको भनक लग गई इस खबर की, तो उसके बाद से अखिलेश यादव ये चीज़ स्पष्ट कर चुके हैं कि अगर कोई पाला बदलता है, अगर कोई समाजवादी छोड़कर BJP में जाता है तो फिर BJP से वो समाजवादी पार्टी में नहीं आ पाएगा। अगर कोई आदमी, कोई नेता, कोई समाजवादी पार्टी का नेता BJP में वाले नेताओं को यहाँ पर लाने की पैरवी करेंगे तो उसे भी पार्टी से निकाल दिया जाएगा। तो ऐसे में हमने आपको जो पूरा मामला है ये बड़े विस्तार से बताया है कि पूरा मामला क्या है और अब इस मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर साझा करिएगा। धन्यवाद।